इलेक्ट्रिक बस चालकों ने हड़ताल कर बसों का चक्का जाम कर दिया। सात माह पूर्व देवरी रोड पर ट्रैक्टर से चालक का हाथ कटने के बाद विभाग ने उस चालक का वेतन नहीं दिया। वेतन और मुआवजे की मांग को लेकर परिवार मंगलवार डिपो पर आकर धरने पर बैठ गया। समर्थन में चालकों ने बस का संचालन नहीं किया। चालकों की हड़ताल से यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ा।
इलेक्ट्रिक बस चालकों की हड़ताल से मंगलवार को यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ा। नाऊ की सराय खंदौली के रहने वाले चालक ब्रह्मा सिंह का ड्यूटी के दौरान देवरी रोड पर ट्रैक्टर से एक हाथ कट गया था। इस घटना को करीब सात माह हो चुके हैं, फिर भी विभाग ने उसका सात माह का वेतन नहीं दिया है। इससे गुस्साए ब्रह्मा सिंह का परिवार सुबह से ही डिपो के बाहर धरने पर बैठ गया। ब्रह्मा सिंह के समर्थन में किसी भी चालक ने बस का संचालन नहीं किया। चक्का जाम करने की खबर पर विभाग के अधिकारियों के साथ पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने समझाने का प्रयास किया, लेकिन चालक कुछ भी सुनने को तैयार नहीं है। चालकों का कहना है कि पुराने चालकों की अनदेखी कर नए चालकों की भर्ती की जा रही है। इसके साथ ही चालकों को समय पर वेतन भी नहीं दिया जा रहा है। ब्रह्मानंद को पूरा भुगतान बुधवार को देने का आश्वासन दिया है। इसके साथ ही परिवार के एक सदस्य को नौकरी देने का आश्वासन अधिकारियों ने दिया है। इसके बाद चालकों ने बस संचालन शुरू किया। मंगलवार सुबह से कई घंटे बस संचालन ठप रहने से विभिन्न मार्गों पर आने जाने वाले यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ा। बस चक्का जाम का फायदा ऑटो और ई रिक्शा चालकों ने काफी उठाया। SEA News के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।